फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि सीट मेटल ऑपरेशन में yield क्या होती है, yield को हम किस लिए यूज़ करते हैं और इसके कम या ज़्यादा होने से क्या फ़र्क पड़ता है। फ्रेंड्स, हमने अपनी पिछली वीडियो में टूल मैन्युफैक्चरिंग में डीएफएम के बारे में जाना था। अगर आपने मेरी वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके मेरी वो वीडियो देख सकते हैं। और अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आपको मेरी आने वाली नई नई वीडियो की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो चलिए आज की ये वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, material yield बेसिकली दो तरीकों से समझा जा सकता है। एक material yield जिसको कि हम yield strength बोलते हैं, जो कि मेटल्स की एक तरीके की मैकेनिकल प्रॉपर्टी होती है, जिसमें कि कोई भी मेटल खुद के प्लास्टिक डिफॉर्म होने से पहले किसी भी एक्सटर्नल फोर्स को या स्ट्रेस को कितना ज़्यादा सहन कर सकता है या एंड्योर कर सकता है, वो उस मेटल की yield strength होती है, जिसको कि हम सीट मेटल ऑपरेशन में draw, trim, bending, forming, piercing जैसे ऑपरेशन के लिए यूज़ करते हैं। वहीं दूसरी तरफ material yield, जिसको कि हम सीट मेटल ऑपरेशन में ज़्यादातर कटिंग ऑपरेशन के प्रोग्रेसिव ब्लैंकिंग टूल में या प्रोग्रेसिव टाइप टूल में यूज़ करते हैं, ताकि हमें ये पता चल सके कि एक ब्लैंक या रॉ मटेरियल सीट से फाइनल कंपोनेंट बनाने में कितना अमाउंट ऑफ मटेरियल यूज़ हुआ है। Yield strength बेसिकली मटेरियल में मेटल्स के कंपोजिशन पर, मटेरियल ग्रेड पर और सीड थिकनेस पर डिपेंड करती है, जबकि material yield कटिंग ऑपरेशन पर डिपेंड करता है कि उसमें आरएम से फाइनल कंपोनेंट बनाने में कितना मटेरियल यूजफुल है और कितना मटेरियल स्क्रैप। और इसको हम इसलिए पता करते हैं ताकि उस प्रोसेस से जो भी कंपोनेंट बन रहा है उसकी कॉस्ट कितनी हो सकती है, हम उसकी कैलकुलेशन कर सकें। Material yield को हम परसेंटेज में कैलकुलेट करते हैं। Material yield परसेंटेज जितनी ज़्यादा होती है, स्क्रैप की वेस्टेज उतनी कम होती है और कंपोनेंट की कॉस्ट उसके अकॉर्डिंग कम हो सकती है और strip utilization उतना अच्छा होता है और टूल डिजाइन भी उसके हिसाब से बढ़िया होता है। जबकि अगर material yield परसेंटेज कम है तो उसमें स्क्रैप की वेस्टेज बहुत ज़्यादा होती है और ऐसा हो सकता है कि उसकी वजह से कंपोनेंट की कॉस्ट ज़्यादा हो। और यदि material yield किसी रीजन की वजह से कम है तो हम उसको बढ़ाने के लिए अपने टूल में VA/VE यानी कि Value Analysis और Value Engineering करते हैं, जिसको हम ज़्यादातर ड्रॉ ऑपरेशन में ब्लैंक शीट को कैसे कम कर सकते हैं, कितना कम कर सकते हैं और किस डायरेक्शन में कम कर सकते हैं, ये सब चीज़ें होती हैं। जबकि material yield जिसको कि हम strip utilization के नाम से जानते हैं, इसको हम ज़्यादातर प्रोग्रेसिव टाइप टूल्स में यूज़ करते हैं।
जिसमें कि एक टूल में डिफरेंट स्टेज पर कितना कितना स्क्रैप प्रोड्यूस हो रहा है, इन सब चीज़ों का पता चलता है। और strip utilization निकालने के लिए हमें Strip Layout का पता होना बहुत ज़रूरी है। फ्रेंड्स, हम अपनी अगली वीडियो में Strip Layout के बारे में जानेंगे। अगर आज की इस वीडियो में आपको कोई डाउट है या कुछ पूछना या बताना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।